तो आईए दोस्तों इस वीडियो की शुरुबात करते हैं और बहुत दिनों के बाद आज ये क्लास आपके लिए स्टार्ट की है कोशिस करूगा कि आपको रेगुलर क्लासेस मिलती रहे हाँ इतना जरूर आपको स्पस्ट करना चाहता हूँ कि आपको जो भी क्लासेस अभी मिलेंगी वो अप्लोडिट क्लास होगी और मैं पूरी कोशिस करूँगा कि इसमें हर पॉइंट आपको जो भी मैं टॉपिक आपको पढ़ाऊँगा वो पूर्ण रूप से आपको समझ में आए तो आज हम पल्टिक्रेट स्लेबस में सेक्सप आज हमें जो सोनेट पढ़ने जा रहे हैं इनका वो है सोनेट नमबर 29 इसका जो टाइटल है दोस्तो वेन इन डिस्ट्रेज विद फॉर्च्यून एंड मैंस आईज यह एक्शुली पर्टिकुलर टाइटल तो नहीं है दोस्तो यह आप ध्यान रखेगा कि यह जो पहले ल तो आईए पहले मैं आपको इसके बारे में कुछ जानकारी देता हूं देखेए सोनेट 29 इस वन ओफ 154 सोनेट जैसे कि आपको मालूम है कि सेक्ष्पेर ने 154 सोनेट लिखे हैं तो उन में से हैं यह सोनेट है 29 नमबर का रिटन बाई इंग्लिस प्लेराइट और विलिम से इस पार्ट ओफ दो फेर यूथ सेक्ष्पेंस जैसे कि आपको मालूम है दोस्तों कि इनकी जो सोनेट है वो तीन भागों में डिवाइडेड है वन से लेकर के 126 इनको फेर यूथ सोनेट कहा जाता है उसके बाद दार्क लेडी और दो सोनेट जो है वो क्यूपिट को एड इस सोनेट नमबर 29 लिया गया है इन सोनेट की जो संख्या है दोस्तों वन से लेकर के 126 है इन दा एक्सेप्टिट नमबरिंग स्टैमिंग फ्रॉम फ्रॉस्ट एडिशन ओव 16 सोनों आपसे पूछा जाएगी इस सोनेट का वो पॉब्लिस हुआ है दोस्तों तो पहरा जो इस सोनेट के अंदर जो लेकरक है वो अपनी स्थिति पर शोका कुल है उदास है निरास है और अपनी जो इस्थिति है उस पर वो निराशा पकट करता है स्टेटस एज आउटकास्ट जैसे कि उसको बहिश्टरत कर दिया गया उसमास से वो अकेला पन उदास निरास महसूस करता है पर तु जब आपने मित्र के बारे में उसके प्रेम के बारे में सोचता है तो उसका मन परसंता से भर जाता है जो आपको मालूम है कि सेक्सपेर की जो सोनेट होते हैं वो थ्री क्वाटरेन और एक लास्ट जो कपलेट होता है उसमें डिवाइडेड होते हैं तो for having 14 lines यह तो आपको मालूम ही है कि सोनेट में 14 lines होती है of iambic pentameter जनरली जो देखा जाता है maximum number of times जो सोनेट है वो iambic pentameter को follow करता है और सेक्सपेर का सोनेट जो है वो end जो होता है दूस्तों वो एक populate से होता है तो याद रखेगा यह एक प्रकार का दोहा है सोनेट 29 follows the same basic structure as सेक्सपेर अधर सोनेट containing 14 lines and written in iambic pentameter and composed of three lining quadrants देखिए आपको बताया गया है कई वार आपको अभियाद भी है यह चीज कि सिक्सपेर का जो सोनेट है वो three quadrants में बटा होता है quadrants से मतलब आपको इसपस्ट है कि चार्चा line की जो है तीन string जा उसमें बनाए गए होते हैं with a rhyming couplet और एक couplet दो लाइनों की जो दोहा है host में लगा दिया लिए जाता है and the end अंत में it follows the traditional English rhyme scheme of A, B, A, B, C, D, C, D, E, F, E, F और GG तो यह जो six pair की सोनेट की rhyme scheme है दोस्तों वो इसी प्रकार की है यही है इसको आप याद कर लिजेगा A, B, A, B, C, D, C, D, E, F, E, F और GG magazine number of time थोड़ा बहुत change कहीं आपको देखने को मिल सकता है लेकिन याद रखिएगा magazine number of time यही six pair की rhyme scheme कही जाते है तो आईए शुरुबात करते हैं इस सोनेट की इसको मैं आपको समझाने का प्रियास करूँगा और उमीद करता हूँ कि आपको बात समझ में भी आए लेकिए सबसे पहले आपको बता दूँ एक friend है जिसको William Herbert का नाम दिया जाता है आल और सदम्तर के नाम से भी जाना जाता है तो ध्यान टक्रेगक कई बार यह आप से कूछ भी दिया जाएगा कि किसके बारे में है तो fair youth यह इनी के बारे में है अब वो क्या कहते हैं आईए मैं आपको line by line समझाने का प्रियास करता हूँ when in disgrace with fortune and man's eye ध्यान से सुनिए when in disgrace with fortune and man's eye जब भी कभी in disgrace मैं निराशा में होता हूँ मेरा मन उडास होता है with fortune अपने भागे के साथ अपने भागे के में जो भी मेरे भागे में लिखा है उन सब से जब मैं बहुत जादा निराश होता हूँ और मैं अपने आपको अकेला पाता हूँ उदास, निरास, अकेला, distress, डिक्दम and man's eye और मैं ये देखता हूँ कि जो लोग हैं वो भी मेरे को देखते हैं और उनका व्यवार मेरे प्रती उतना अच्छा नहीं तब ऐसी अवस्था में I all alone be weep मैं अपने भागे पर मेरे भागे में जो भी कुछ लिखा हुआ है जो भी मेरे पास सीजे जिनकी मैं काम ना करता हूँ नहीं है तो मैं अपने भागे पर रोने लगता हूँ और मैं अकेला, बहिश्रत, एकांग में अकेला अपने आपको महसूस करता हूँ My Outcast State, मेरी जो स्थिति है मेरा जो अकेलापन है मैं उसके वारे में सोचता हूँ और अपने भाग ये को सोच करके मैं रोने लगता हूँ उसके विलाख करने लगता हूँ और कई बार मैं निराश होकर के अपने भागे पर मैं इश्वर से प्राथना करने लगता हूँ इश्वर को अपना दुखला सुनाने लगता हूँ उसके आगे गड़गडाता हूँ परंतु यह श्वर के देवी देटावी मेरी बात को नहीं सुनते मेरी प्राथना को अंसुना कर देते हैं और ऐसा लगता है जिसे उन्होंने मेरे मेरे शब्दों को सुना ही नहीं और इस प्रकार जो मेरे शब्द है मेरी जो प्राथना है मेरे भागे के प्रती वो प्रात्ना इश्वर के द्वारा अंसुनी कर दी जाती है और वह प्रात्ना मेरी जब अंसुनी हो जाती है तो वो मिरर तक साबित होती है मेरे कोई भी फ्रात्ना का इश्वर से की गई काता था नहीं मिलता है और टुबल दी फैवन दोस्तो डीफ हेवन का मतलब है यहां ईश्वर से मतलब है देवी देवता हूं से मतलब है कि वो भी मेरी प्रातना को अंसुना कर देते हैं With my bootless price, bootless price से मतलब है जो जिसका कोई फल प्रात ना हो यानि कि useless, useless price जो भी मैं गरगराता हूं, चिलाता हूं, रोता हूं, गलाप करता हूं जो भी कुछ मैं ईश्वर से कहता हूं उसको वो अंसुना कर देते हैं देखिए आगे कहा है दोस्तो, and look upon myself and curse my fate और जब ईश्वर भी, जब देवी देवता भी, जब स्वर्व भी, मेरी इस प्राथना को ऐसे विकार कर देता है तब मैं फिर से अपने भागे को दिकारने लगता हूं कोसने लगता हूं, और बहुत ही मैं निराशा में चला जाता हूं कई बार यह लगता है कि जीवन में कुछ भी नहीं है and look upon myself मैं अपने आपको देखता हूँ curse my fate और दिकारता हूँ अपने भागे को आगे देखिए दोस्तों क्या कहा है wishing me like to one more wish in hope और कई बार ऐसा आप कोश्टे कोश्टे wishing me मैं इच्छा भी करता हूँ like to one more wish कि मैं भी उस व्यक्ति के समान होता in hope जिसका हड़दे आशाओं से भरा हुआ है जिसके हड़दे के अंदर बहुत सारी आशाएं हैं और वैं अपने उन hopes के द्वारा आगे बढ़ रहा है जीवन में उन्नती कर रहा है कई बार मैं निराश हो जाता हूँ featured like in उसकी खुबसूर्ती को देख करके उसके आधन को देखे दूस्तों यहाँ पर समझने का प्रियास करिए कौन-कौन से चीजे उसको परेशान करती है उन्ची जोपा उसने यहाँ पर वर्णन किया है कि कई बार मैं इतना अपने आप पर अपने भागे पर निराश हो जाता हूँ परेशान हो जाता हूँ कि जो अच्छे लोग हैं जिनके पास आशाय हैं मैं उनको देख करके उनसे ईश्या उनसे घहना करने लगता हूँ उनसे द्रेश की भावना मेरे अंदर जागरत होने लगती है और कई बार में देखता हूँ कि जो लोग मेरे से अच्छे हैं उनकी सुन्दता को देख कर उनकी बोडी आकार को देख करके मेरे को उन से भी नफरत होने लगती है Like him with friends possessed और मैं उन लोगों से भी इर्शा करने लगता हूँ जिन लोगों के पास अपना दुख, अपना सुख बातने के लिए बहुत सारे मित्र होते हैं किन-किन लोगों से? ऐसे लोगों से मैं इर्शा करने लगता हूँ जिनका हर्दे आशाओं से भरा हुआ है ऐसे लोगों से मैं इर्शा करने लगता हूँ जो फिजिकल रूप से बहुत अच्छे दिखते हैं स्मार्ट है Like him with friends possessed और ऐसे लोगों से भी जिनके आशाओं सारे मित्र हैं अपना सुक और दुख बातने के लिए Desiring this man's art and man's scope और कई बार मैं ऐसे लोगों से भी नफरत करने लगता हूँ इशा करने लग जाता हूँ जो लोग बिबिन परकार के टैलेंच से गुनों से संपत हैं गुनों से भरे हुए हैं और दुस्तों scope से यहाँ पर मतलब है बिबिन परकार की जो activities हैं जो लोग आजकल कटते हैं तो वो उन्होंने यहाँ पर कहा है कि जब मैं उन लोगों को देखता हूँ कि कोई कुछ कर रहा है किसी के पास दोस्त है किसी का बॉडिली structure बहुत अच्छा है कोई smart है किसी के अंदर कुछ talent भरा हुआ है किसी के हर्दे बहुत उची-उची आशाओं से भरा हुआ है तो मैं इन सभी परकार के लोगों से इनको देख करके उनसे इश्या करने लगाता हूँ वो कहता है इन सब के साथ जिसको मैंने enjoy किया contented संदुष्ट में रहा means इस तो से मेरे को बहुत कम ही ऐसी चीज़े मिली है मित्र भी नहीं है बहुत अच्छे मित्र नहीं है बहुत सारी आशाये नहीं है कोई talent नहीं है इसा वो यहाँ पर अपने आपको कहते हुए दिकाता देखिए दोस्तों यहाँ से समझीएगा एट टर्न ओफ थोर्ट होने वाला है येट इन दीज थोर्स माइसेल्फ आल्मोस्ट डैस्पाइसिंग और ये सब भरना इर्शिया ग्रेस की भावना अपने फेट को ठिकारते हुए निराशा होते हुए दिस्ट्रेसिंग मोड में जाते हुए जब मैं अपने विचारों में खो जाता हूँ सोचने लगता हूँ येट इन दीज थोर्स इन विचारों में मैसेल्फ आल्मोस डैस्पाइसिंग तब मैं अपने आप से अपने भाग से घेना करने लग जाता हूँ नफरत करने लग जाता हूँ हैपली और उसी से हैं दोस्तो यहां से चेज़ थोर्ट आपको मिलेगा दोस्तो हैपली सही ओगवस आई थिंक ओंदी मेरा ध्यान तुमारे उपर चला जाता है यहां पर जो दी कहा गया दोस्तो यह अपने उसे मित्र की यह बाग करने है कि जब मेरा ध्यान तुमारे उपर चला जाता है तुमारी मित्रता की ओर चला जाता है तुमने जो मुझको पेन दिया है उसकी ओर चला जाता है and then my state और तब जो मेरी इस्थिती होती है दोस्तो वो परिवर्टित हो जाती है ज़र मैं उस दुख के बेला में सोचते सोचते सायों हुआ तुमारे बारे में सोचने लग जाता हूं तो मेरा जो ध्यान है वो ध्यान मेरा दोस्तो उस जगह से बट जाता है और मेरी इस्थिती परिवर्टित हो जाती है तुमारा जो प्रेम है तुमारी जो मित्रता है वो मेरे उस डिस्ट्रेसिंग मोड को चेंज कर देता है कैसी चेंज कर देता है तो उसको देखिए like a lark एक अबाबिल पक्षी की भाति at break of day जो दिन के निकलने पर arising उपर उठ जाता है कैसे from the sun on earth इस निराश भूमी से निराश भूमी से निराश से जब मैं तुमारे बारे में सोचने लग जाता हूं तो वो मेरे निराशा में जो विचार है एक अबाबिल पक्षी की तरह मैं हो जाता हूं जो दिन के निकलने पर उस आस्मान में उचाई में उड़ने लगती है और sings high और बढ़ी मधुर प्रातना गीत वो गाती है तो मेरा हड़े भी तुमारी मित्तरता तुमारे प्रेम के बारे में सोच करके ऐसे ही सुन्दर भावों से भर जाता है at heaven's gate उचे आकास में जिसे अबाबिल सुभा के सुभा जब होती है जब दिन निकलता है तो उस निराशा में धर्ती से उठकर के आकास में उड़ती है जब मैं तुमारी मित्तरता के बारे में सोचता हूँ तुमारे प्रेम के बारे में सोचता हूँ for thy sweet love remembered such wealth brings मैं तुम कुछ सच बताता हूँ कि तुमारा जो प्रेम है तुमारी जो मित्तरता है उस मित्तरता के बारे में जब मैं ऐसा सोचता हूँ तो मेरा हड़ बाबिल के हड़ जैसा हो जाता है उस सुंदर पक्षी के जैसा हो जाता है जो प्रात्ना में मदोहीत आकास में गाती है और तुम्हारा प्रेन मेरे थिये इतनी फैल, इतनी शांती, इतना शकून, इतनी संबरति ले करके आता है कि मैं that then उस समय I scorn मैं धिकारने लग जाता हूँ किसीज को मैं ध्रना करने लग जाता हूँ to change मैं बदलना नहीं चाहता my state of with things मैं उस समय अपने आखो राजाओं की इस्तिती से भी बढ़िया आनंदित पाता तो दोस्तों ये पुरी पोयम है मुझे उमीर है आपको दोस्तों ये सोनेट समझ में आया होगा इसको मैं आपको PDF के रूप में दोस्तों प्रोवाइट कर दूँगा और आप इसको अपने आप से इवार पढ़ लीजेगा देखिए अभी टाइम है और इसी टाइम को लेकर के मैं कोसिस करूँगा कि आपको मैं क्लासेश प्रोवाइट कराऊ और आप चैप्टर बाई चैप्टर बड़े अच्छे सेंचीजों को तयार कर लीजेगा क्योंकि जब नदिक समय आ जाता है एक्जाम का दोस्तों तो आप काफी होच-कोच अपना माइट कर लेते हैं बहुत भर लेते हैं तो उसको हमें नहीं करना है इस चीज का विशेश दिखान रखिएगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में और मुझे उमीर है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा दोस्तों